मूवी की स्टार्टिंग में हम वो लड़की को नहाते हुए देखते हैं जिसका नाम सीमान होता है। उसके बाद हमें एक अस्पताल का सीन दिखाया जाता है। यहाँ पर सीमान एक नर्स का काम करती थी। सीमान हरी भरी सब्जियां खा रही थी कि तभी एक नर्स सीमान को ओकर एक पार्सल ला कर देती है। दूसरी तरफ उस अस्पताल की सुपरवाइजर सीमान को बुलाती है, काहे कि सीमान ने दो गलत रिपोर्ट बना दी थी, जिसके कारण उसे बहुत डांट खानी पड़ती है और अस्पताल की ओर से उसे एक महीने के लिए छुट्टी दे दिया जाता है। आज सीमान को थोड़ा जल्दी घर जाना था, काहे कि उसके पिताजी का आज जन्मदिन था। इधर हम सीमान के पिताजी को देखते हैं जो एक बावर्ची थे और वो आज खाना में कुछ स्पेशल बना रहे थे और तभी सीमान भी घर आ जाती है और सभी लोग साथ में बैठकर खाना खाते हैं। तभी सीमान की बुढ़िया दादी सीमान से कहती है, क्यूट सा बेबी कब ला कर दोगी। यहाँ सब सुनकर सीमान को थोड़ा गुस्सा आता है। वो वहाँ से जाने लगती है। तभी ओकर खिलौना वहाँ पर सबके सामने गिर जाता है और सभी लोग का मुंडी शर्म से नीचे झुक जाता है। सीमान जल्दी जल्दी से अपन खिलौना उठाकर अंदर चली जाती है और ओके अपने आप पर बहुत गुस्सा आता है। वो बर्तन धोने लगती है कि तभी उसके पिताजी उसके पास आते हैं और उसे बर्तन धोने से मना करते हैं और उनके रिश्ता के बारे में पूछने लगते हैं और कहते हैं आखिर ये सब क्या चल रहा है, तुम्हें इस खिलौने की जरूरत क्यों पड़ी, ये सब शर्म की बात है। उसी रात हम सीमान को देखते हैं जो अपने पति के रूम पर जाती है और हमें यहाँ पता चलता है कि सीमान जब भी अपने पति के साथ घपाघप करने जाती है तो उसे बहुत पेन होता है, जिसके कारण वो अपने पति को बार बार मना मना कर देती थी और ओकर पति लुल्ल हो जाता था। और तभी सीमान का पति वहाँ आ जाता है। सीमान अपने पति के पास जाती है और उसके साथ घपाघप करने के लिए कहती है, लेकिन ओकर पति बार मना कर देता है और सीमान को वहाँ से जाने के लिए कहता है और सीमान से सारे रिश्ते तोड़ देता है। सीमान मुंडी लटका कर बैठी थी कि तभी उसे एक कॉल आता है। वो जल्दी से अस्पताल में जाती है, काहे कि उसके पिताजी का तबीयत बहुत खराब हो गया था। सीमान का चाचा उसे बताता है कि मकान मालिक के लड़के ने उसके रेस्टोरेंट का बोर्ड हटाने को कहा, जेके कारण तुम्हारे पिताजी की उससे बहस हो जाती है। उसके बाद हम सीमान को बाहर देखते हैं जो बहुत ज्यादा परेशान हो गई थी। दूसरी तरफ ओकर पति ओके छोड़ देता है और इधर इसके पिताजी की तबीयत भी खराब हो गई थी। अगले दिन कुछ लोग आकर सीमान की दुकान की बोर्ड को उतार देते हैं और सीमान कुछ भी नहीं कर पाती है। रात को हम सीमान को उसके सामान को रखते हुए देखते हैं। तभी उसे किचन में किसी के होने का एहसास होता है। वो जल्दी से किचन में जाकर देखती है, वहाँ पर एक बावर्ची होता है जो खाना बना रहा था, जेका नाम हिंगजाओ होता है। सीमान उससे कहती है कि जाने से पहले किचन की अच्छी तरह से सफाई करके जाना। इतना कहकर वो वहाँ से चली जाती है। अगले दिन हम सीमान को उसी बावर्ची के साथ मार्केट में देखते हैं जो सब्जियां खरीदने गए थे। वो बावर्ची एक सुंदर कन्या के दुकान में जाता है जहाँ पर सभी सामान महंगे मिल रहे थे। सीमान ओके वहाँ से जाने से रोकता है, लेकिन वो वहाँ जाकर सब्जियां खरीदने लगता है, जेके कारण सीमान गुस्से में वहाँ से चली जाती है।
और रात को हम उन दोनों को किचन में खाना बनाते हुए देखते हैं। जब सीमान खाना को टेस्ट करती है तो उसे अच्छा नहीं लगता है और वो उसे बनाने से मना कर देती है। सुबह हम दोनों को साथ में देखते हैं जो बाहर घूमने गए थे और वो दोनों धीरे धीरे बहुत करीब आ रहे थे। उसके बाद हम सीमान को अस्पताल में देखते हैं जो अपने पिताजी से मिलने गई थी। थोड़ी देर तक वह अपने पिताजी के पास रुकती है और उनसे बातें करती है। वहीं रात को हम सीमान को एक क्लब में जाते हुए देखते हैं। दूसरी तरफ हम बावर्ची और दुकान वाली लड़की को एक साथ देखते हैं। बावर्ची उस दुकान वाली लड़की की ले रहा था जिसके कारण वो लड़की बहुत जोर जोर से चिल्ला रही थी। तभी उसकी आवाज सीमान सुन लेती है और वो छुप कर देखने लगती है और सीमान का भी ये सब करने का मन करता है। सीन चेंज होता है और हम सीमान को मिरर के सामने देखते हैं। वो अपने आप को देख रही थी कि तभी उसका ध्यान एक फोटो पर जाता है जिसे वो फाड़ कर फेंक देती है और डिसाइड करती है कि वह अब उसके साथ नहीं रहेगी। और वह गुस्से में किचन में जाती है और अपने लिए खाना बनाने लगती है। तभी वहां पर वह बावर्ची भी आ जाता है जो सीमान को गुस्से में देखकर उससे पूछने लगता है। सीमान उसे वहां से जाने के लिए कहती है, लेकिन वह बावर्ची सीमान को गले से लगा लेता है और वहाँ और वहाँ दोनों बहुत करीब आ जाते हैं। वो बावर्ची सीमान को किसी भी तरह लहा कर रेल देता है। तो वह जब सीमान उठती है तो बहुत खुश होती है, काहे कि वो पहली बार गिल्ली डंडा का खेल खेली थी। उसी रात हम वो बावर्ची और वो दुकान वाली को साथ में देखते हैं। वो दोनों बातें कर रहे थे कि यह सब सीमान भी देख लेती है और सीमान को थोड़ा जलन फील होता है और गुस्से में वहां से चली जाती है। अगले दिन हम सीमान को एक होटल में खाना खाते हुए देखते हैं और तभी एक लड़का सीमान के पास आता है और वो सीमान को बहुत पसंद करता था, यही खातिर वो सीमान को प्रपोज करता है। सुबह वह सीमान से मिलने आता है और उसे और उसे रात को मूवी देखने के लिए कहता है। सीमान इसके लिए मान भी जाती है और रात को ओकरे साथ मूवी देखने जाती है। मूवी देखकर जब सीमान घर आती है वो बावर्ची सीमान से पूछता है कि तुम बहुत जल्दी घर आ गई। सीमान बिन बोले वहां से चली जाती है। सुबह जब सीमान उठती है तो वो टेबल पर नाश्ता देखकर बहुत खुश हो जाती है। तो वह समझ गई थी कि यह नाश्ता किसने बनाया है। वो जल्दी से बावर्ची के पास जाती है, लेकिन वह बावर्ची जाने की तैयारी कर रहा था। यह सब देखकर सीमान थोड़ी दुखी हो जाती है और तभी वो बावर्ची भी वहां आ जाता है जो सीमान के बहुत करीब चला जाता है और वहाँ दोनों आपस में किस करने लगते हैं। वो बावर्ची जाने से पहले सीमान के लिए एक खत लिख कर जाता है। कुछ समय बाद सब कुछ बदल जाता है। हम सीमान और उसके फैमिली को देखते हैं जो बहुत खुशहाल होते हैं और सभी लोग साथ में फोटो खिंचाते हैं और यह मूवी यहीं पर समाप्त हो जाती है।